2023 में भारत में होने वाले एफआईएच हॉकी विश्व कप के लिए आज दक्षिण अफ्रीकी हॉकी पुरुषों की घोषणा की गई है। वे पुरुष जिन्होंने उद्घाटन एफआईएच हॉकी राष्ट्र कप जीतने में अपनी सफलता के बाद एफआईएच हॉकी प्रो लीग में वापस आमंत्रित किया है। अल्पविराम प्रमुख टूर्नामेंटों में प्रक्षेपवक्र में वक्र को जारी रखने की कोशिश करेगा। जिस टीम ने एफआईएच हॉकी नेशंस कप में आठ में से छठी रैंक वाली टीम के रूप में प्रवेश किया, उसने शानदार प्रदर्शन किया और अंततः अपने रोमांचक फ्रंट फुट हॉकी के साथ देश और विदेशों में भी दिल जीत लिया। इसमें कोई आश्चर्य की बात नहीं है कि कोच चेसलिन जी और उनके चयनकर्ताओं ने उस टीम के मूल को एक साथ रखा है। एफआईएच हॉकी नेशंस कप में टूर्नामेंट के खिलाड़ी दयान कासिम टीम का नेतृत्व करना जारी रखेंगे, जबकि कीनन हॉर्न और जेथ्रो यूस्टाइस सबसे अधिक अनुभव प्रदान करते हैं। गोवन जोन्स, जिन्होंने राष्ट्रमंडल खेलों में अभिनय किया था, लौटते हैं और दो रखवाले के रूप में एस्टियान क्रिक से जुड़ते हैं। राष्ट्रमंडल खेलों की टीम से बिली नटोली, निक स्पूनर और पीबो लेम्बेथे को भी वापस बुला लिया गया है। कोच जैसलिन जी ने भारत में एफआईएच हॉकी विश्व कप के लिए टीम का नेतृत्व करने पर अपना उत्साह साझा किया। हमारे पास युवाओं और अनुभव का एक रोमांचक मिश्रण है। कई खिलाड़ियों ने इस साल या तो प्रो लीग, अजलान शाह या अब नेशंस कप में उन्हें दिए गए अवसरों का लाभ उठाया है और हम उन खिलाड़ियों को पुरस्कृत करने में सक्षम हैं जिन्होंने लगातार अपना हाथ बढ़ाया है। हम जानते हैं कि हमारा पूल कठिन होगा, लेकिन हम अंतर्राष्ट्रीय मंच पर अपने देश का प्रतिनिधित्व करने के लिए उत्साहित हैं। दक्षिण अफ्रीका चुनौतीपूर्ण दिखने वाले पूल ए में ऑस्ट्रेलिया, अर्जेंटीना और फ्रांस के साथ है, जिन्हें उन्होंने पोर्टचेफस्ट्रूम में पहली बार हराया था। पूल में दूसरा और तीसरा स्थान क्रॉसओवर चरण में प्रगति करता है, जिसमें विजेता क्वार्टर फाइनल राउंड में आगे बढ़ते हैं।